सो हेलो गाइस टेक न्यूस के नए एपिसोड में आपका स्वागत है आज पहली न्यूस है सेमसंग की तब से ठो सेमसंग ने आज CES में बहुत सारे उनके प्रोड़क्ट एनाउस किये है जिसमें से पहला प्रोड़क्ट है डूनिया का पहला बेजलेस तीवी जिसका स्क्री वीडियो इसमें इजिली हम डेख सकते है अभी तो कंटेंस बहुत कम है 8K रिजॉल्यूशन के साथ बर फ्यूचर में 8K के साथ बहुत सारे कंटेंस आनेईवाल है इसलिए इन्होंने 8K QLED TV ये लॉंच किया है वो भी डुनिया का पहला बेजलेस तीवी उसके साथ उन्हो है धी सेरो और ये एक फ्लिपेबल टीवी है जो की रोटेट हो सकता है पोट्रेट टू लेंसकेप में इजिली आपके फोन को यूज करते हुए इसके लिए पहले आपको फोन को कनेक्ट करना होगा आपने टीवी से और आपके फोन में से ही आप उसको कर सकते है रोटेट लेंसकेप लेंसकेप टू पोट्रेट ये एक बहुत अच्छा कंसेप वाला टीवी है जैसा आप कंटेंट देखना चाहते है इसे ही वह रोटेट होगा ये भी बहुत अच्छा कंसेप लाया है सेमसंग उसके साथ साथ उन्होंने कर्व डिस्प्ले वाला मोनीटर भी एना मीटावसेत हो आज मादवसेट ने ट्विक करके कहा दिया है की रियल्मी 5 लोंच होने वाला है इन्दिया में 9th of January को यह इन्दिया में 9th of januar को लोंच होने ही वाला है और यह similar type phone होगा Realme 5 and Realme 5S जैसा बट कुछ चेंजिस वो लोग इसमें करने वाले है इसकी एक live picture भी बाहर आ चुकी है मैं आपको screen पर दिखा रहा हूँ क्या आप इसके लिए excited हो या नहीं आपको मुझे comment section में ज़रू बटा सकते है और अगरे आपको मेरी ये take news एपिसोड पसंद आ रही है तो वीडियो को ज़रू like भी करना और चेनल परने और चेनल सब्सक्राइब भी करना अगली न्यूज है PUBG lovers के लिए तो Royal Pass Season 11 का update rollout होना सुरू हो चुका है और ये भी खटम होने से पहले सभी को मिल जाने वाला है Royal Pass Season 11 का update तो PUBG lovers इसके लिए लाइक करी देना पोपप selfie camera के साथ तो बहुत सारे phone आ चुके हम सभी को पता ही है बट आज OPPO ने एक नएा patent file किया है जहांपर हमें motorized camera मिलने वाला है और ये motorized camera हमें top में नहीं मिलने वाला है फोन के बट ये मिलने वाला है हमें right side में phone के right side में ये motorized camera हमें मिलने वाला है ये concept तो इनका unique है अब पता नहीं ये कब तक ये concept के साथ phone लाएंगे लाएंगे तो ये phone अच्छा unique concept बन जाएगा और आपको ये इनका कंसेप्ट केसा लगा आपको मुझे कोमें सक्सामें जबर बता ही देना अगली न्यूज है एसुस की तर्फ से तो आज एसुस ने CES में एनाउस किया है अपना गेमिंग मोनिटर जो की आता है 360Hz refresh rate के साथ और इसकी डिजाइन में स्क्रीन पर आपको दिखा रहा हूँ और ये डिजाइन बहुती कूल लग रही है जहां पर हमें RGB लाइटिंग भी दिख रही है और ये सायड इनिया में भी आने वाला है क्योंकि एसुस उनके ROG फोन्स एंड एसुस अपने ROG लेप्टोप्स इनिया में लाता ही है इसलिए ये सायड इनिया में आने ही वाला है कब आएगा जब पटा चलेगा मैं आपको बता ही दूँगा अगली न्यूज है OnePlus की टरव से तो आज OnePlus 8 Lite की लाइव पिक्चर बाहर आ चुकी है मैं आपको स्क्रीन पर दिख रहा हूँ और वहाँ पर हमें बोक्स में बहुत सारे OnePlus के फोन्स दिख रहा है और वहाँ पर हमें एक unknown OnePlus का फोन दिखाई दे रहा है वो है OnePlus 8 Lite क्योंकि पहले जो उसके रेंडर्स आ रहा है उससे यह सिमिलर लग रहा है और उसके बाजू में है OnePlus 6T वो OnePlus 8 Lite नहीं है OnePlus 6T ही है क्योंकि OnePlus 6T में ही हमें मिलती है बहुत बड़ी notch और ये बाजू में है OnePlus 8 Lite जहाँ पर हमें ट्रिपर रियर केमेरा दिखाई दे रहा है और पता चला है कि इसमें हमें Snapdragon 855 मिलने वाला है 855 और इसकी प्राइज होने वाली है करीबन 25-26,000 रूपीज तो क्या आप OnePlus 8 Lite के लिए excited हो या नहीं आप वो मुझे कोमें सेक्षन में ज़रूर बता ही देना Apple CES 2020 में पार्ट लेने वाला है वो भी 28 यर्स के गेब के बाद पहले उन्होंने पार्टिसिपेट किया था 1992 में फिर उन्होंने कंटिन्यू 28 यर्स तक पार्ट नहीं लिया था और अब 2020 में वो लोग वापस आ चुकी है CES में और वहाँ पर वो लोग अपनी बहुत सारी नहीं टेक्नोलोजी को एनांस करने वाला है वो लोग फोन या फिर कुछ और नहीं लौंज करने वाले है तो दोस्तो आज के लिए बस इतनी टेक्नीस थी अगर आपको मेरा या वीडियो पसंद आए और वीडियो को जड़ू लाइक करे शेल भी करें और चैनल पर नहीं और प्लीज चैनल सब्सक्राइब करें क्यूकि मैं आपके लिए एससे वीडियो लाटे जैटाऊं तो थैक्वी फो वचिंग वीडियो आपके लिए ये ने स्ट वीडियो गुद्बाई टेक के जाएंड वन्डे मात्रम